हेलो गाइस, तो आज समझ लेंगे कि अगर हमें duplicate records को delete करना है हमारे माई query से किसी टेबल में तो हम कैसे कर सकते हैं। ठीक है, इजी सा क्वेश्चन है, समझ में आ गया और इजी सी ही क्वेरी होने वाली है। तो ये मुझे टेबल दी हुई है जिसमें एम्प्लॉय आईडी है, यूज़र नेम है और सैलरी है। अब यहाँ आप देख सकते हैं यूज़र नेम प्रफुल्ल दो बार यहाँ पर रिपीट है, तो मैं चाहता हूँ जो सेकंड वाला ये वाला जो रिकॉर्ड है ये delete हो जाए जिसमें यूज़र नेम सेम है, है ना। सिंपल सी क्वेरी है हमारी। तो मैं क्वेरी लिख देता हूँ, फिर मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। क्वेरी है delete रिकॉर्ड विथ duplicate, और इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ जिससे आपको विजिबल हो जाएगा। तो क्वेरी क्या होने वाली है, आ, देखो मेरे को duplicate delete करना है अपने रिकॉर्ड से, और जो मेरी टेबल का नाम है, मेरी जो टेबल का नाम है वो है डिटेल्स। तो मैं लिखूंगा, मैं आपको पूरा समझाता हूँ। सिलेक्ट, सॉरी सिलेक्ट नहीं, delete D2 from details D1 join details D2 on D2 dot username equal to D1 dot username where D2 dot ID is greater than D1 dot ID। ये हमारी क्वेरी होने वाली है। अब मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि ये कैसे वर्क कर रही है। कि यार देखो, हमारी जो टेबल है, टेबल में सपोज करो कि यहाँ पर ये एम्प्लॉय आईडीज़ दी हुई हैं, यहाँ पर ये जो हमें दी हैं ये दी हुई हैं हमें आईडीज़, ठीक है। ये हमें यहाँ पर दिया है यूज़र नेम, यहाँ क्या दिया है हमें यूज़र नेम। अब यहाँ पर जो हमें आईडी दी है, सपोज यहाँ पर आईडी है वन और यहाँ पे है आईडी हंड्रेड, ठीक है। और यूज़र नेम यहाँ पर भी ए है और यहाँ पर भी ए है। हम delete करना चाह रहे हैं इसको क्योंकि ये duplicate रिकॉर्ड, ठीक, क्लियर है बात, हमें समझ में आती है। तो इसके लिए मैंने क्वेरी क्या लिख रहा हूँ, मैंने इसके दो अलायस बनाए। तो ये वाली जो टेबल है ये हो गई हमारी सपोज डी वन, और सेम ही एक और टेबल बन जाएगी डी टू, जहाँ पर भी यही सेम चीज़ आ जाएगी, आईडी और यूज़र, आईडी यूज़र, और सेम बिल्कुल कॉपी हो जाएगा। यहाँ पर वन है, ए है, सपोज यहाँ पे बीच में भी काफ़ी सारा डेटा है, और यहाँ पर है हंड्रेड और ए, हमें ये delete करना है। तो हम यार क्या कह रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि यार इसकी सबसे पहले एक रो उठाओ, ठीक है, इसकी रो उठा के सबसे मैच करो इसमें। जैसे इसका जो यूज़र नेम है ना, इसका यूज़र नेम सबसे मैच करो, तो ये इसने मैच किया यहाँ पर इस वाली डी टू वाली टेबल में, लेकिन साथ में एक और कंडीशन होनी चाहिए, जो इस वाली टेबल में आईडी होनी चाहिए वो ग्रेटर देन होनी चाहिए, ठीक है।
तो सबसे पहले इसने फर्स्ट रो उठाई, इसकी आईडी थी वन, यूजर नेम था ए, उसने इसका कंपैरिजन किया इससे, बट यहाँ पर भी आईडी वन ही है जो कि इक्वल है, ग्रेटर देन नहीं है, तो यही वाला कंपैरिजन तो हुआ ही नहीं। फिर उसके बाद इसने और कंपेयर करना चालू किया, चालू किया, चालू किया, फाइनली ये पहुंचा यहाँ पर, जहाँ पर इसने देखा कि यार इसकी आईडी है वन, इसकी आईडी है हंड्रेड, मतलब ये कंडीशन ट्रू हो गई कि भाई हाँ आईडी तो ग्रेटर देन है, और साथ में यूजर नेम इसने मैच किया वो भी सेम निकल गया। तो हम क्या कर देंगे, ये वाले रिकॉर्ड को delete कर देंगे, ठीक है। किससे delete करेंगे, डी टू वाले एलाइस से। जब डी टू वाले एलाइस से delete कर देंगे तो बाद में तो चेंज रिफ्लेक्ट हो ही जाएगा, लेकिन जब हम क्वेरी लिखते हैं तो ये स्टाइल होता है लिखने का, जब हमें अलाइस से delete करते हैं ज्वाइन करके तो हमें क्या करना पड़ता है, अलाइस का नाम भी देना पड़ता है। तो हमने लिखा delete D two from details D one join D two on D two dot user name equal to D two D, D one dot user name where D two dot I D is greater than D one dot I D. Query आपको समझ में आ गई होगी, बहुत ही सिंपल है कि हमने क्या किया, दोनों टेबल्स को ज्वाइन किया, किसके बेसिस पे, यूजर नेम के बेसिस पे, ठीक है। यूजर नेम के बेसिस पे दोनों को ज्वाइन किया, साथ में ही, साथ में ही हमने कंडीशन क्या लगाई, डी टू की आईडी डी वन की आईडी से बड़ी होनी चाहिए, वो वाले records को delete कर दिया। सो, जो हमारा ये वाला रिकॉर्ड है वो delete हो जाएगा, है ना, क्योंकि आप समझ रहे हो ना जो मैंने समझाया उससे आपको समझ में आ गया होगा। क्योंकि देखो इससे जो बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा, जब हमने ज्वाइन किया तो क्या हुआ, ये दोनों, ये दोनों अलायस हैं, ये दोनों अलायस ज्वाइन हो जाएंगे किस पे, इस पे और इस वाले पे, इस वाली रो पे और इस वाली रो पे, क्योंकि दोनों का, दोनों का जो यूजर नेम है वो सेम है और आईडी भी, आईडी इसकी ग्रेटर देन है, तो ये वाले अलायस पे ज्वाइन हो जाएंगे, और जब ये ज्वाइन हो जाएंगे तो ये वाला रिकॉर्ड आ गया, फिर उसको हम delete कर देंगे। सिंपल सी क्वेरी है। जब मैं इसको रन करूँगा तो सॉरी, इसमें यहाँ पर E M P I D है मेरे कॉलम का नाम, E M P I D है ना। इसको मैं जब गो करूँगा तो वन रो इफेक्टेड delete हो चुका है। अब मैं आपको डिटेल्स टेबल दिखा देता हूँ अपनी, तो आप देख सकते हो जो प्रफुल्ल duplicate यूजर था वो delete हो चुका है। सो दैट्स इट, इतना ही था इस क्वेरी में। Thank you.